नमस्कार! हमारे चैनल में आप सबका दिल से स्वागत है. दोस्तों, आज की कहानी भगत धन्ना जाट की सच्ची कहानी की है. दोस्तों, ये कहानी बड़ी शिक्षाप्रद है. मुझे पूरा विश्वास है कि आपको ये कहानी बहुत पसंद आएगी. भगत के बस में है, भगवान दोस्तों, धन्ना जी का जन्म एक सामान्य किसान परिवार में हुआ था. इनके पिता जी मुख्य रूप से खेती करते थे और गायों का पालन किया करते थे. एक दिन धन्ना जी के परिवार के कुलगुरू, जिनका नाम था पंडित त्रिलोचन. वे तीरत यात्रा करके लोटे थे और कुछ दिनों के लिए धन्ना जी के घर पर रुख गए. पंडित जी त्रिलोचन शालिग्राम भगवान की सेवा किया करते थे. वे बड़े भाव से भगवान शालिग्राम की शिला की सेवा करते, उनको पुष्प चड़ाते, उन्हें भोग लगाते और भगवान को भोग लगाने के बाद ही वे पंडित जी हमेशा भोजन ग्रहन करते थे. बालक धन्ना पंडित जी को ये सब करते हुए देखता था. उसे भगवान की सेवा बड़ी अच्छी लगती थी. जब पंडित जी भगवान की सेवा करते, तो धन्ना को बड़ा ही शुकून मिलने लगता. कुछ दिनों के बाद, जब पंडित जी जाने लगे, तब बालक धन्ना पंडित जी से शालिगराम भगवान के लिए जिद करने लगा. कहने लगे कि मुझे ठाकोर जी चाहिए, मुझे ठाकोर जी चाहिए परंतु पंदित जी अपने ठाकोर जी छोटे से बालक को कैसे दे सकते थे धन्ना जी को उनके माता पिता ने बहुत समझाया परंतु धन्ना जी नहीं माने अंत में लोगों ने पंडित जी से कहा कि अरे ये तो बालक है इसे शालिग्राम जैसा कुछ और दे करके बहला फुसला दो अगले दिन पंडित जी नदी में सनान करने गए वहां से वे एक गोल मटोल थोड़ा बड़ा सा काले रंग का पत्थर ले करके आए तब वो धन्ना जी के पास आकर बोले मैं तुम्हें अपने ठाकुर जी को दे दूंगा लेकिन मेरे पास दो ठाकुर जी हैं बड़े ठाकुर जी और छोटे ठाकुर जी तुम्हें कौन से ठाकुर जी चाहिए धन्ना जी ने जट से जवाब दिया मुझे तो बड़े ठाकुर जी चाहिए पंदित जी भी यही चाहते थे तब पंदित जी ने धन्ना जी को वो बड़ा काला पत्थर जो बड़े ठाकुर जी बता करके दे दिया अब ठाकुर जी को पाकर धन्ना जी बहुत प्रसन हो गए बड़े खुश हो गए वे बड़े भाव से उनकी सेवा करने लगे जब धन्ना जी गाय चराने खेतों की तरफ जाते तो ठाकुर जी को अपने साथ ले जाते धन्ना जी की माने उनको बाजरे की रोटी, साग, अचार और गुड खाने के लिए दिया अब धन्ना जी ने भी निश्चय किया कि वह भी पंडित जी की तरह ही ठाकुर जी को जब तक भोग नहीं लगाएंगे और जब तक ठाकुर जी को खिला नहीं लेंगे तब तक वो खुद भी भोजन नहीं करेंगे धन्ना जी जब खेत में पहुँचे तो प्रेम से ठाकुर जी को पुकार करके कहने लगे कि ठाकुर जी जब तक आप भोग नहीं लगाएंगे तब तक मैं भोग नहीं लगाऊंगा धन्ना जी ने निश्चय किया कि जब तक ठाकुर जी प्रकट होकर भोग नहीं लगाते वे भी भोजन का एक टुकडा ग्रहंड नहीं करेंगे जब ठाकुर जी ने भोग नहीं लगाया तो धन्ना जी ने शाम को वह रोटी गाई को खिला दिया तीन दिन तक ऐसा ही चलता रहा ना ठाकुर जी भोग लगाते और ना धन्ना जी भोजन करते चौथे दिन की बात है धन्ना जी की माता फिर से रोटी लेकर आई अब धन्ना जी के खेतों में जोर जोर से धन्ना जी जाकर के रोने लगे और ठाकुर जी से गुहार लगाने लगे वो बोले आप तो बड़े ठाकुर जी हैं आपको तो लोग रोज 56 प्रकार का भोजन खिलाते होंगे परन्तु मैं तो बालक हूँ तीन दिन से भूखा हूँ और परेशान हूँ आपको मुझ पर दया भी नहीं आती क्या? मुझ पर दया करके ही थोड़ा भोग लगा लो जिससे मैं भी कुछ खा सकता क्योंकि पंडित जी ने कहा था कि आपको खिलाए बिना मैं कुछ नहीं खा सकता इसलिए पहले आप खा लो इसके बाद ही मैं खाऊंगा धन्ना जी की भोलेपन से की गई प्रार्थना को सुनकर भगवान श्री कृष्ण साक्षात प्रकट हो गए अपने ठाकुर जी को देखकर धन्ना जी बहुत प्रसन हो गए उन्होंने ठाकुर जी को मा की दी हुई बाजरे की रोटी, साग और गुड खाने को दे दिया ठाकुर जी बड़े चाव से रोटी खाने लगे चार रोटियों में से दो रोटी ठाकुर जी ने खा लिया अब ठाकुर जी तीसरी रोटी को खाने लगे तब धन्ना जी ने उनका हाथ पकड़ लिया और कहा सारी रोटियां आप ही खा जाएंगे क्या मुझे भी भूख लगी है तो मैं कैसे खाऊंगा मैं तो चार दिनों से भूखा हूँ मैंने कुछ भी नहीं खाया है दो रोटी आपने खा ली अब दो रोटी मेरे लिए छोड़ दो इसके बाद ठाकुर जी मुस्कराने लगे और बची हुई दो रोटियां धन्ना जी ने खाई जो ठाकुर जी ने छोड़ी थी अब तो उनका ये रोज का नियम बन गया धन्ना जी जब भी गाय चराने जाते तो भोजन खेत में जा करके ठाकुर जी के साथ ही करते थे एक दिन ठाकुर जी ने धन्ना जी से कहा कि तुम रोज मुझे रोटी खिलाते हो मैं मुफ्त में रोटी नहीं खाना चाहता था मैं तुम्हारा कोई काम कर दिया करूंगा धन्ना जी ने कहा मैं तो बालक हूँ केवल गाय ही चराता हूँ मैं आपको क्या काम बता सकता हूँ तब ठाकुर जी ने कहा कि मैं तुम्हारी गाय ही चरा दिया करूंगा उस दिन के बाद से ठाकुर जी धन्ना जी की गाय चराने लगे एक दिन धन्ना जी ने ठाकुर जी से पूछा आप मुझे अपने हरदय से क्यूं नहीं लगाते तब ठाकुर जी ने कहा मैं तुम्हें प्रत्यक्ष हो गया हूँ लेकिन पूरी तरह से मैं तब मिलता हूँ जब कोई सद्गुरु जीव को अपना लेता है अभी तुमने किसी गुरु की शर्णागती ग्रहन नहीं की है इसलिए मैं तुम्हें अपने हृदय से नहीं लगा सकता था तब धन्ना जी बोले मैं जो जानता नहीं की गुरु किसे कहते हैं फिर मैं अपने गुरु कैसे बनाओं ठाकुर जी बोले काशी में जगत गुरु श्री रामानंदाचार्य मेरे ही स्वरूप में विराजमान है तुम जाकर उनकी शर्ण ग्रहन करो ठाकुर जी के कहने के अनुसार धन्ना जी ने काशी जाकर रामानंदाचार्य जी की शर्णागत ग्रहन कर ली थी उस समय धन्ना जी की आयू लगभग 15-16 साल के आसपास थी श्रीमा श्री रामानन्दाचार्य जी ने धन्ना जी को अपने शिश्य के रूप में स्विकार कर लिया और उन्हें आदेश दिया कि अब तुम अपने घर चले जाओ धन्ना जी बोले गुरु जी अब मैं घर नहीं जाना चाहता आप मुझे घर जाने का आदेश क्यूं दे रहे हैं? गुरु जी बोले अगर तुम यहां रहकर भजन करोगे तो केवल तुम्हारा ही कल्यान होगा लेकिन अगर तुम अपने घर जाकर खेती किसानी करते हुए अपने माता पिता की सेवा करते हुए भजन करोगे तो तुम्हारे साथ कई जीवों का उध्धार हो जाएगा गुरु जी की आग्या के अनुसार धन्ना जी घर को लोटाए इसके बाद जैसे ही धन्ना जी घर पहुँचे ठाकर जी ने उन्हें अपने हरदे से लगा लिया इसके बाद धन्ना जी खूब संत की सेवा करने लगे जब भी उनके गाम में कोई साधू संथ आता, धन्ना जी उन्हें अपने घर में ले आते और बड़े प्रेम से उनकी सेवा करते उन्हें भोजन खिलाते संतों की सेवा करने के कारण अब उनके घर दूर-도र से साधू संथ आने लगेगी धन्ना जी उन सभी का बड़े प्रेम से सतकार करते और उन सभी को भोजन खिलाते एक दिन की बात है धन्ना जी के पिता ने धन्ना जी से कहा कि देखो भाई हम लोग ग्रिहस्थ हैं यदि महीने में एक आध बार कोई साधू आ जाए तो हम उसकी सेवा भी कर दें और उन्हें भोजन भी करवा देते लेकिन तुम्हारी इन साधूँ से ऐसी दोस्ती हो गई है कि हर दूसरे दिन कोई न कोई साधू चला आता है और अपने साथ एक दो और को भी ले आता है ये ठीक नहीं है हम अपनी खेती बाड़ी का काम करें या इन साधूँ की सेवा करें तुम तो अभी बालक हो कुछ कमाते नहीं हो तुम्हारा पालन पोशन भी हम ही करते हैं और उपर से तुम साधूँ को बुला लाते हो इस प्रकार इन निठैले साधूं की सेवा करना ठीक नहीं है इसलिए एक बात कान खोल कर सुन लो आज के बाद यदि तुम किसी साधू को लेकर के घर को आए तो मैं तुम्हें घर में नहीं घुसने दूंगा अगर तुम्हें साधू की सेवा करनी है तो पहले कुछ कमाई करो फिर अपनी कमाई से साधू की सेवा करने आना पिताजी की बात को सुनकर धन्ना जी उदास हो गए और चुपचाप खड़े हो गए तब पिताजी ने धन्ना को डांटते हुए कहा आज के बाद किसी साधू को घर में ले करके मताना और जाओ खेत में गिहू बो करके आजाओ खेत तैयार है बोरी में गिहू का बीज रखा है इसे बैलगाडी में लादो और खेत ले जाओ धन्ना जी ने बैलगाडी में गिहू रखा और खेत में बोने के लिए चल दिये धन्ना जी थोड़ी ही दूर चले थे कि उन्हें मार्ग में कुछ साधुओं की टोली आती दिखाई दी धन्ना जी ने बैल गाड़ी से उतर कर उन साधुओं को साश्टांग प्रणाम किया संतों ने धन्ना जी को आशिरवाद दिया और पूछा बेटा इस गाव में धन्ना जी का कौन सा घर है सुना है वे जगत गुरु रामानन्दाचार्य के शिश्य हैं और बहुत छोटी सी उम्र में उन्होंने भगवान का दर्शन प्राप्त कर लिया है आज हम भी उनका दर्शन करना चाहते हैं ये सुनकर धन्ना जी संकोच में पढ़ गए और वो हाथ जोड़कर बड़ी विनमरता से बोले महाराज मुझे ही लोग धन्ना भगत कहते हैं संत बोले भगवान ने बड़ी कृपा की हम जिन से मिलने आये थे वो यहीं मिल गए निश्चित आप ऐसे ही भगत हैं जैसा आपके विशय में सुना था कितनी विनमरता है आप में चलिए आपके घर चलते हैं वहीं बैठ कर आपसे चर्चा करेंगे और धेर सारी बातें करेंगे धन्ना जी ने सोचा अभी पिताजी ने साधूँ को घर लाने से मना किया है यदी मैं खेतों में बीज बोने के बजाए इन साधू संतों को घर ले گया तो पिताजी आस्मान सिर पर उठा लेंगे और इन साधूँ को भी भगा देंगे तब धन्ना जी कुछ विचार करके बोले, महाराज अभी घर में कोई नहीं है मैं भी खेतों की तरफ जा रहा हूँ, आप भी मेरे साथ वहीं चलिए संत बोले ठीक है, हमें तो आपसे मिलना थे, और आप जहां भी ले चले, हम वहीं चलेंगे फिर धन्ना जी उन सभी को खेत पर ले करके चले गए, खेत में एक पेड के नीचे बने हुए चबूत्रे पर साधुओं को बैठा करके बोले महाराज आप यहीं पर कुछ देर तक विश्राम कीजिए, तब तक मैं आपके लिए भोजन पानी की व्यवस्था करता हूँ इतना कहकर धन्ना जी वहां से बैलगाडी ले करके चले गए, बैलगाडी लेकर धन्ना जी सीधे बनिया की दुकान पर पहुँचे वहाँ पर उन्होंने बैल गाड़ी में जो भी बीज, गिहुं खेत में बोने के लिए रखा था उसे बनिया को बेच दिया और उसी से डाल, चावल और जो भी उससे बनने वाला पदार्थ था चूर्मा सारा सामान खरीद लिया सामान लेकर धन्ना जी खेत पहुँचे वहाँ पर संतों के साथ मिलकर बहुत बढ़िया डाल, बाटी और चूर्मे का प्रसाद बनाया भगवान को भी भोग लगाने के बाद बड़े प्रेम से संत और धन्ना जी बैट करके भोजन किया इसी बीच भगवान की चर्चा भी होती रही संतों को भोजन करवाने के बाद बड़े प्रेम से धन्ना जी ने उनको विदा कर दिया संतों के जाने के बाद धन्ना जी सोचने लगे कि बीज वाले गेहूं को तो बेच करके मैंने संतों को भोजन करा दिया अब खेत में क्या बोया जाए? अगर पिताजी बीज मांगेंगे तो मैं कहां से बीज ला करके दे दूँगा और यदि खेत में कुछ पैदा नहीं हुआ तो मैं पिताजी को कौन सा जवाब दूँगा? यही सोच करके धन्ना जी ने बोरियों में रेत भरी और आसपास के लोगों को दिखाने के लिए उसी रेत को वे खेत में बोने लगे। खेतों में रेत भो रहे थे। खेत भोने के बाद धन्ना जी बड़े प्रसन मन से घर की ओर चल दिये। वे सूचने लगे खेत में तो कुछ उगना नहीं है तो देखभाल भी नहीं करनी पड़ेगी। धन्ना जी जब घर पहुँचे तो बोले कि पिता जी मैं खेत को बो आया हूँ। कुछ दिन बीते, धन्ना जी के पिताजी और गाव के कुछ बड़े बूढे लोग धन्ना जी के पास आये और बोले कि तुमने कैसा खेत बोया है। ऐसी फसल तो हमने अपने जीवन में आज तक नहीं देखी। ऐसा लगता है जैसे गिहूं का एक-एक दाना नाप-नाप करके एक समान दूरी पर बोया गया है और सारे ही दाने उगाए हैं। इतनी सुन्दर फसल तो हमने आज तक नहीं देखी कि यह सब तुमने कैसे किया। धन्ना जी सोचने लगे सब उनको ताने मार रहे हैं। खेत में कुछ होगा नहीं होगा। इसलिए ऐसी बाते सब कह रहे हैं। तब धन्ना जी आश्चर्य चकित हो करके स्वयम खेत पर जा करके देखा। उन्होंने देखा कि जिस खेत में उन्होंने रेव बोई थी, वहाँ पर फसल उगाई थी, और इतनी सुन्दर फसल उन्होंने भी कभी नहीं देखी थी. फसल को देखकर धन्हाजी भगवान की कृपा का अहसास हुआ और उनकी आँखों से आँसू निकलाए. धन्हाजी जोर जोर से रोने लगे. जब धन्हाजी के पिता और अन्य गाव वाले ने रोने का कारण पूछा, तब धन्हाने रोते हुए सारी घटना कह सुनाई. मैं उन संतों को अपने घर में नहीं लाया, और खेत पर ठहरा करके, जो भी बीज मैंने बोने के लिए गिहू लिया था, वो सब बनिये की दुकान पर बैंच करके, मैंने संतों को भोजन करवा दिया. इसके बाद मैंने लोगों को दिखाने के लिए खेत में रेत को बो दिया. फिर यह फसल कैसे हो गाई? मुझे नहीं मालूम ये कैसे हो गया. धन्ना जी की बात सुनकर, उनके पिता जी की आँखों में आशू आ गए, और वे बोले, मेरा धन्य भाग जो मेरे घर में ऐसे पुत्र ने जन्म लिया. आज के बाद हम तुमको रोकेंगे नहीं. खूब साधू को बुलाओ, संतों की सेवा करो. हम तुम्हें कभी मना नहीं करेंगे. आज से मैं भगवान की भक्ती किया करूंगा, और तुम्हारे साथ संतों की सेवा करूंगा. इसके बाद धन्ना जी और उनके परिवार वाले, खूब संतों की सेवा करने लगे. कुछ समय बाद धन्ना जी की उगाई हुई फसल को काटने का समय आ गया. उस समय से उतने ही आकार की खेती से पचास गुना ज्यादा गेहू निकला. ये गेहू इतना ज्यादा था कि उसे रखने तक की जगह नहीं बची थी. गाव से सभी लोग धन्ना जी की फसल देखकर की आश्चर्य चकित हो गए और सभी आश्चर्य करने लगे थे. अब धन्ना जी और उनका परिवार अपनी क्षमता के अनुसार, खूब संत की सेवा और भगवान की भक्ती करने लगे. उनके घर हमेशा साधू संतों का तांता लगा रहता. साधू संतों की बड़ी बड़ी जमातें आती. धन्ना जी बड़े प्रेम से उन सभी का आदर सतकार करते. अब धन्ना जी जब भी खेतों में फसल बोते हर बार ऐसे ही फसल होने लगी. अब धन्ना जी अपने गांव के बड़े किसान बन गए गांव के सभी लोग धन्ना जी को चमतकारी संथ मानने लगे और उनके खेतों की मिट्टी को भी चमतकारी मानने लगे अब जिन लोगों के खेतों में परियाप्त फसल नहीं होती वे लोग धन्ना जी के खेतों की मिट्टी को ले जाकर अपने खेतों में छिड़क लेते जिससे उनकी फसल भी अच्छी होने लगी चारों तरफ धन्ना जी की जय जयकार होने लगी एक बार भगवान ने धन्ना जी की परीक्षा लेना चाहा धन्ना जी गाव में अकाल पड़ गया धन्ना जी बड़े किसान थे उनके पास बहुत खेती थी और अन्ना के भंडार भरे थे अकाल के कारण उनके गाव और आसपास के क्षेत्रों के ब्राहमन, संथ, गरीब और जरूरतमंद लोग धन्ना जी के पास मदद की उम्मीद से आने लगे धन्ना जी भी उन्हें दोनों हाथों से भंडार लुटाने लगे कभी कोई जरूरतमंद उनके घर से खाली हाथ नहीं लोटा धीरे धीरे धन्ना जी का अन्ना भंडार समाप्त होने लगा परन्तु धन्ना जी ने निश्चे किया कि जब तक उनका सामर्थ्य है वे किसी भी जरूरतमंद को निराश नहीं करेंगे और सब कुछ बेचकर लोगों की मदद करेंगे धन्ना जी की संत की सेवा से प्रसन होकर एक दिन उनके पास संत के वेश में स्वयम ठाकोर जी आ गए संत ने उन्हें तुमबा कमंडल बना करके दिया और कुछ लोकी के बीज दिये और उनको कहा कि धन्ना जी इन बीजों को अपने खेत में बोदो और जब इनकी फसल पक जाए तो उनसे जो भी प्राप्त हो उसे लोगों की सेवा में खर्च कर देना धन्ना जी ने ऐसा ही किया संत की आग्या से उन्होंने तुमबा के बीज खेतों में बोदिये गाव के लोग कहने लगे लगता है धन्ना जी पागल हो गए हैं ऐसे भीशन अकाल में फसल बो रहे हैं परन्तु वो भी तुमबा की इस कडुवी तुमबा को जो पशु भी नहीं खाते या तो केवल कमंडल बनाने के काम में आता है ऐसी फसल यदि उग भी गई पैदा भी हो गई तो उसका क्या फाइदा होगा परन्तु धन्ना जी ने संथ के कहने के अनुसार अपने खेतों में तुमबा लौकी के बीज बो दिये कुछ दिन बाद तुमबा की फसल उगाई सभी लोग आश्चर्य करने लगे कि ऐसे भीशन अकाल में बिना पानी के कोई फसल कैसे उठ सकती है कुछ ही दिनों में धन्ना जी का खेत हरा भरा हो गया इसी बीच धन्ना जी जरूरत मंदों की सेवा करते रहे धन्ना जी ने अपना सारा अन्न भंडार लुटा दिया उनके घर में जो भी फसल के बीज रखे थे वे सब उन्होंने संतों को भोजन के लिए दान कर दिया अब उनके पास अपने परिवार के गुजारे के लायक भी अन नहीं बचा था गाव के लोग कहने लगे बड़ा मूर्ख है जो सारा अन्न लुटा दिया अपने परिवार के लिए कुछ भी नहीं रखा और इसने फसल में बोई तो तुमबा जिसे कोई खा भी नहीं सकता धन्ना जी को लोगों की बातों से कोई फर्क नहीं पड़ा वे तो भगवान का नाम लेते रहते और लोगों की मदद करते रहते एक दिन ऐसा आया जब धन्ना जी के खेतों में लगी फसल पक गई उनके खेत में बड़े बड़े तुमबा के फल दिख रहे थे धन्ना जी ने सूचा अब दान करने को तो कुछ भी है नहीं अब इन तुमबा से कमंडल बना कर संतों को दिया करेंगे धन्ना जी खेतों में लगे सभी तुमबा के फल तोड़ कर घर को लियाए घर आकर जैसे ही उन्होंने एक तुमबा को कमंडल बनाने के लिए काटा उन्होंने देखा कि तुमबा हीरे, मोती, जवाहरात और कीमती रतनों से भरा हुआ था था, तुम्बा को कीमती रतनों से भरा हुआ देखकर आश्चर्य चकित रह गए उनके पास तो तुम्बा की पूरी फसल थी उन्होंने देखा, सभी तुम्बा में ऐसे ही कीमती रतन भरे हुए थे अब उनके पास इतने कीमती रतन और जवाहरात हो गए जिसे किसी राजा के पास शायद भी ना हो इस चमतकार को देखने के बाद धन्ना जी को उन संतों की याद आई जिन्होंने उन्हें तुम्बा के बीज दिये थे उस संत ने कहा था कि इस फसल से जो भी प्राप्त हो उसे लोगों की सेवा में लगा देना अब धन्ना जी उस धन से लोगों की सेवा करने लगे फिर वे दोनों हाथों से लोगों की मदद करने लगे उस समय वो अकाल कई वर्षों तक चला उस समय धन्ना जी ने अपने घर में और आसपास कई गावों में लंगर शुरू करवा दिया आसपास के सैकड़ों गावों के लाखों लोग बरसों तक धन्ना जी के लंगर में तीनों समय का भोजन किया करते थे धन्ना जी ने अपने जीवन में कई मंदिर, बावडियां, तालाब और धर्मशाला भी बनवाए थे और हर तरह से साधू, संत और जरूरतमंद लोगों की मदद करते थे लोग धन्ना जी को धन्ना सेट कहकर बुलाने लगे धन्ना जी जैसा धनी, आज तक कोई नहीं हुआ, वो धन और मन दोनों से धनी थे आज भी उनके नाम पर धनी लोगों को धन्ना सेट की पदवी दी जाती है, और कहा जाता है, क्या तुम धन्ना सेट हो गए? दोस्तों, यदि भगवान की क्रिपा जिस व्यक्ति पर हो जाए, और उनका आशिरवाद रूप को प्राप्त हो जाए, उनके लिए जीवन में कुछ भी असंभव नहीं होता सब संभव हो जाता है भगवान की क्रिपा धन्ना पर बनी, और धन्ना, धन्ना सेट बन गए दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी है? एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर बताना, और कहानी यदि आपको अच्छी लगी है, तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करने की भी क्रिपा कर देना जै श्री कृष्णा, राधे राधे